Hello friends, welcome to my channel no drama please. My name is Pragya. आज मैं आप लोगों के लिए अगेन एक हेल्दी ऑप्शन लेके आई हूँ, एक Starters. अभी न्यू ईयर आ रहा है तो हम Starters में क्या बनाएं जो हेल्दी भी हो, चटपटा भी हो। तो हम बनाएंगे मुरमुरे का कबाब या cutlets बोले, या आप उसे टिक्की बोलिए, मुरमुरा टिक्की। Let's start, banana start करते हैं। यहाँ पे मैंने चार पाँच कटोरी मुरमुरा लिया है। आप आपकी क्वांटिटी के हिसाब से भी ले सकते हैं, आप कितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं। यहाँ पे मैंने पंद्रह सोलह इतनी मुरमुरे में पंद्रह सोलह टिक्कीज़ बना के ले लिया था। सबसे पहले यहाँ पे मुरमुरे को मैं अच्छे से सोक करके लूँगी, भिगो के लेना है। यहाँ पे हम पानी डालेंगे मुरमुरे में, अच्छे से उसे भिगोएंगे और उसे भिगोने के बाद उसे अलग बर्तन में हम पानी निचोड़ के अलग बर्तन में ले लेंगे। अब हम इसमें मसाले और वेजीज ऐड करेंगे टिक्की बनाने के लिए या cutlet बनाने के लिए। तो देखिए यहाँ पे ये इतना सॉफ्ट हो गया है मुरमुरा, तो इसे मैं बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। अब हम इसमें वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। आपको जो वेजिटेबल्स पसंद हो आप वो ऐड करिए। तो यहाँ पे मैं दो प्याज डाल रही हूँ मीडियम साइज़ का। इसे मैंने बहुत फाइनली कट किया है, स्लाइसर में मैंने कट किया है इसे। और यहाँ पे मैंने दो टोमेटो लिया है, उसे भी मैंने कट करके एकदम स्मॉल साइज़ में कट करके ऐड किया है। यहाँ पे मैं तीन चार हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। तीखा आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने वन कैरेट लिया है, कैरेट को भी हमने बहुत अच्छे से स्मॉल साइज़ में कट किया है। यहाँ पे आप कैप्सिकम भी ऐड कर सकते हैं, आपके ऊपर है। यहाँ पे मैं कर्ड ले रही हूँ, दही ले रही हूँ। गाढ़ा दही लेना है, पतला दही नहीं लेना है। इसमें हम पानी बिल्कुल नहीं ऐड कर रहे, जो भी मॉइस्चर रहेगा सारे वेजिटेबल्स से उसका ही रहेगा और दही का भी रहेगा। तो हम पानी अभी ऐड नहीं कर रहे इसमें बिल्कुल भी। तो यहाँ पे हम मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे हम नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। डेढ़ चम्मच मैंने चाट मसाला ऐड किया है। एक चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। अगर आप चटपटा और तीखा बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे लाल मिर्च मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं, वरना स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर भी डाला है और मैंने हरी मिर्च भी डाली है जो तीखी वाली है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करके लेंगे।
अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें दो उबले हुए आलू ऐड करेंगे। आलू को आप हाथ से ही मैश करके डालेंगे तो बेटर रहेगा। कबाब, टिक्की, cutlets में हम हाथ से ही मैश करके डालेंगे तो अच्छे मतलब एक अच्छे से एक उसमें एक आलू का फ्लेवर आ जाता है। बट यहाँ पे मैंने दोनों साइड से डाला है। मैंने हाथ से मैश करके एक डाला है, एक मैंने कट करके डाला है। तो अच्छे से हम हाथ से उसे आ, मिक्स करके लेंगे। यहाँ पे ये मैंने कट करके लिया है। अब ये आलू हम उसमें ऐड करेंगे। टोटल इतनी क्वांटिटी के लिए मैंने दो आलू लिया है। आलू बाइंडिंग का काम करेगा। यहाँ पे मैं कोई भी आटा इसमें यूज़ नहीं कर रही हूँ। मैं आपको एक टिप दे रही हूँ, अगर आपका टिक्की अगर नहीं अच्छे से उसका साइज़ आ रहा है, गोल नहीं बन रहा है, तो एक चम्मच गेहूं का आटा भी मिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा आधा जो मिक्सचर मैंने बनाया है उसे मैं स्लाइसर से एक बार घुमा के लूँगी। पूरा नहीं चाहिए मुझे, थोड़ा सा चाहिए। आधा मिक्सचर हमने स्लाइसर से घुमा के लिया है। थोड़ा सा उसे हमने एक फाइन टाइप का हमने उसे और पेस्ट बनाया है। आधा ही किया है, आधा हमने ऐसे ही रखा है। अब हमारा मिक्सचर ये रेडी हो चुका है। अब हम इसमें ब्रेड ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने दो ब्रेड की स्लाइस लिया है। ब्रेड को हमें जस्ट पानी में भिगोना है, उसे अच्छे से निचोड़ना है और मिक्स करना है और फिर उसे हम अच्छे से मिक्स करके लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हमारा मिक्सचर रेडी हो गया है हमारे कबाब बनाने के लिए या टिक्की या cutlet बनाने के लिए। यहाँ पे मैं कोरिएंडर हाथ से रफली कट करके डाल रही हूँ, ऐड कर रही हूँ। अब हमारा मिक्सचर रेडी हो चुका है कबाब, cutlet या टिक्कीज़ बनाने के लिए। अब हम उसे एक साइज़ में, गोल साइज़ में, आपको जो भी साइज़ पसंद हो उस साइज़ में हम उसे बना के रखेंगे। यहाँ पे मैं सबका साइज़ गोल ही रख रही हूँ।
क्वांटिटी लिया था उस हिसाब से मेरे कबाब बनके इतने रेडी हो चुके हैं। अब मैं इसे शैलो फ्राई करूँगी। इसे मैं डीप फ्राई नहीं करूँगी, शैलो फ्राई करूँगी। शैलो फ्राई के लिए यहाँ पे मैंने एक नॉन स्टिक पैन लिया है, नॉर्मल पैन भी ले सकते हैं आप, आपके पास जो भी अवेलेबल हो वो आप लीजिए। यहाँ पे मैंने दो या ढाई चम्मच ऑयल डाला है। इतना ही ऑयल मैं सारे कबाब के लिए यूज़ कर लूँगी। अगर मुझे नीड लगेगा तो मैं उसमें ऐड करूँगी। यहाँ पे हम कबाब डालेंगे और उसे अच्छे से हम शैलो फ्राई करके लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेक श्योर आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब करना ना भूलें। उसके बाजू में एक छोटा सा बेल आइकॉन होगा, उसे भी आप प्रेस करिए ताकि जब जब मैं नए वीडियो डालूँ तब सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आ सके और सबसे पहले आप वीडियो देख सकें। अब हम अच्छे से फ्राई करके लेंगे, शैलो फ्राई करेंगे कबाब को। कबाब फ्राई होने में तीन तीन मिनट लगा है, यानी लगभग छः मिनट लगता है। हम इसे एक साइड से अच्छे से फ्राई करने के बाद कवर करेंगे तीन मिनट के लिए। तीन मिनट के बाद हम उसे दूसरी साइड से अच्छे से फ्राई करके लेंगे। अब ये हमारा कबाब रेडी हो चुका है सर्व करने के लिए। तो आप इसे सर्व कर सकते हैं सॉस, ग्रीन चटनी, सलाद या कोई भी आप अच्छे से डेकोरेट करिए और इसे सर्व करिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो आप ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट्स डाउन करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी।